नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है 22 मई से RRB je की परीक्षाएँ स्टार्ट हो रही हैं। तो दोस्तों 22 मई से स्टार्ट होने वाली RRB je की परीक्षाओं में सीबीटी 1 से रिलेटेड इस वीडियो में हम बात करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है सीबीटी 1 में टोटल GA + GS के 45 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। टोटल दोस्तों नंबर नंबर के मार्क्स में से टोटल 45 नंबर का वेटेज होता है GA + GS का, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है GA + GS का। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि इन बाकी के 9 दिनों में कैसी रणनीति बनाई जाए कि इन 45 में से ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आप गेन कर सकें GA + GS के सेक्शन थे। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक आप इन बाकी के 9 दिनों में पढ़ें जिनसे आप अच्छे से अच्छा मार्क्स गेन कर सकें सीबीटी 1 में GA + GS section में। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं सीबीटी 1 में कौन-कौन से टॉपिक आते हैं। तो पहले दोस्तों मैथमेटिक्स आता है, मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चन 30 नंबर के होते हैं। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 25 क्वेश्चन जो कि 25 मार्क्स के होते हैं। उसके बाद जीए यानी जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस, तो 15 क्वेश्चन दोस्तों जनरल अवेयरनेस से आते हैं और उसके बाद 30 क्वेश्चन आते हैं जनरल साइंस से। तो दोस्तों दोनों मिला के 45 नंबर के क्वेश्चन आते हैं इस GA + GS section से। तो दोस्तों इस वीडियो में हम GA + GS के बारे में ही सिर्फ बात करेंगे। दोस्तों यहाँ पे मैंने नेगेटिव मार्किंग और पासिंग मार्क्स के बारे में लिख दिया, यहाँ भी आप देख सकते हैं। तो नेगेटिव मार्किंग 1/3 होती है जैसा कि आप सभी को पता है। उसके बाद पासिंग मार्क की बात करें तो अनरिजर्व के लिए 40% मार्क्स लाना, लाना होता है 90 में से, ओबीसी के लिए 30% मार्क्स, एससी के लिए दोस्तों भी 30% मार्क्स और एसटी के लिए 25% मार्क्स लाने होते हैं पास होने के लिए सीबीटी 1 के एग्जाम्स में। तो ये तो कुछ बात हुई पासिंग मार्क्स और नेगेटिव मार्किंग की। बात कर लेते हैं जीए और जीएस में क्या-क्या आपको पढ़ना है इन बाकी के 9 दिनों में। तो दोस्तों ये 15 जो क्वेश्चन आते हैं जीए से कौन-कौन से टॉपिक से आते हैं, आर्ट एंड कल्चर, उसके बाद awards and honour, agreements and MOUs, books and author यानी बुक और उसके लेखक, उसके बाद डेज एंड इवेंट, उसके बाद डिफेंस से, इन्वायरमेंट से, गवर्नमेंट पॉलिसीज से, इंटरनेशनल रिलेशन से, उसके बाद पर्सन इन न्यूज, स्पोर्ट्स से, geography, appointments, national parks, capital and currency, ancient history and first in world. ये सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों जिनसे लगभग 15 क्वेश्चन बनते ही बनते हैं जीए के सेक्शन में। तो दोस्तों इन सभी टॉपिक को मैं आपको 9 दिनों के अंदर कंप्लीट तैयारी करा दूंगा इन सभी टॉपिक्स की 9 दिनों के अंदर, तो आप मेरे चैनल पे बने रहिएगा। इसके साथ दोस्तों मैंने फ़िलहाल में इन टॉपिक्स में से मैक्सिमम को मैंने कवर कर दिया अपने चैनल पे, जिन्हें आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे इनको सर्च करके। जैसे मैंने करंट अफेयर्स से रिलेटेड, जितने भी इंपॉर्टेंट सूचकांक थे 2019 और 18 को उनको कंप्लीट करा दिया है। उसके बाद दोस्तों मैंने मार्च के 100 सबसे बेस्ट करंट अफेयर्स को भी मैंने अपने चैनल पे पढ़ाया हुआ है। उसके बाद महत्वपूर्ण दिवस व उनकी थीम, जो कि जैसा कि आपके सिलेबस में यहाँ पे लिखा हुआ है जीए में, इसको भी मैंने पढ़ाया हुआ है। उसके बाद अप्रैल के मैंने 200 बेस्ट एमसीक्यूज भी अपने डाले हुए हैं करंट अफेयर्स रिलेटेड। उसके बाद दोस्तों पुरस्कार व ऑनर्स को भी मैंने अपने वीडियो में सम्मिलित किया हुआ, अपने चैनल पर डाला हुआ। उसके बाद सबसे चर्चित व्यक्ति, इसको भी तो फेमस पर्सनालिटी को भी दोस्तों मैंने इस वीडियो में सम्मिलित किया हुआ है पुरस्कार। उसके बाद नेशनल पार्क्स को भी मैंने सम्मिलित किया हुआ है, पढ़ाया हुआ अपने वीडियो पे। उसके बाद जीआई टैग यानी भौगोलिक संकेतक को भी मैंने दोस्तों अपने चैनल पे पढ़ाया हुआ है। उसके बाद सैन्य अभ्यास जितने भी इंपॉर्टेंट हुए थे दोस्तों 2019 के, उनको भी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया। तो दोस्तों ये सभी वीडियो आप देख सकते हैं, ये आपके RRB je की परीक्षाओं हेतु बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ये सभी आपके सिलेबस से ही हैं। उसके बाद दोस्तों अगर जीएस सेक्शन की बात करें तो जीएस सेक्शन के जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इससे 30 क्वेश्चन आते हैं 30 मार्क्स के, फिजिक्स से, उसके बाद केमिस्ट्री एंड लाइफ साइंसेज से, उसके बाद बायोलॉजी। तो ये तीन सेक्शन है जीएस का जिनसे 30 प्रश्न बनते हैं। तो दोस्तों इन सभी की तैयारी मैं आपको 9 दिनों के अंदर जरूर करा दूंगा। ये सभी टॉपिक आप जरूर पढ़ लीजिएगा GA + GS के। मैं वादा करता हूँ आप अच्छे से अच्छा गेन कर पाएंगे दोस्तों इन 45 मार्क्स में से। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए मेरे वीडियो के साथ, मेरे चैनल के साथ। तो दोस्तों thank you, thanks for watching, thank you.